तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का last chapter पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का लास्ट दो ही चैप्टर बचा हुआ था, चैप्टर नंबर 39 एंड 40 40। ये दोनों चैप्टर आज के इस वीडियो में पूर्ण रूप से कंप्लीट हो जाने वाला है और इसी के साथ आप लोग का ट्वेल्थ क्लास का उर्दू का बुक ख़त्म। यानी कि ट्वेल्थ क्लास में आप लोग को एक ही उर्दू का बुक पढ़ना है जिसका नाम है कहकशां। तो कहकशां का बुक में टोटल चालीस चैप्टर हैं। आज के इस वीडियो में दो चैप्टर यानी कि उनतालीस चालीस कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का कहकशां का बुक पूर्ण रूप से कंप्लीट आज के इस वीडियो में हो जाने वाला है, ठीक है ना। तो last chapter है, अच्छे से पढ़िएगा क्योंकि आप लोग एक कहावत सुने होंगे, अंत भला तो सब भला, अंत अच्छा से कीजिएगा सब कुछ भला होगा। तो देखिए चैप्टर नंबर जो थर्टी नाइन है ये भी एक geet है। geet का नाम क्या है? sathi hath badhana. और चैप्टर नंबर फोर जीरो फोर्टी लास्ट जो चालीसवां चैप्टर है ये भी एक geet है जिसका नाम है tu_hindu banega na musalman banega। यानी कि ये दोनों चैप्टर क्या है? geet है। और इन दोनों geet के जो राइटर हैं वो है saheer_ludhyanvi। कौन है? saheer_ludhyanvi। sathi hath badhana ये जो geet है ये नया दौर फिल्म का geet है। नया दौर फिल्म आया था बहुत पहले, तो उस फिल्म में saheer_ludhyanvi जो है ना ये geet लिखे थे उस फिल्म के लिए। और ये geet किस पर लिखा गया था, कभी-कभी क्वेश्चन पूछ देता है आप लोग एग्जाम में कि sathi hath badhana ये geet किसके लिए लिखा गया, तो याद रखिएगा ये geet मजदूरों के लिए लिखा गया था। भारत को आज़ादी मिलने के बाद और बंटवारा हो जाने के बाद जो भारत का नए सिरे से निर्माण हो रहा था, तो मजदूरों को एकजुट करके काम करने के लिए उत्साहित करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। मतलब मोटिवेशन जगाना, अपने भारत देश के प्रति मोटिवेशन जगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो ये geet लिखा गया था मजदूर मजदूरों के लिए, ताकि सभी मजदूर एक साथ आए और भारत को नए सिरे से निर्माण करने के लिए अपना अहम योगदान दे। यानी कि भारत के निर्माण में एक साथ मिलकर सभी मजदूर काम करें और भारत के निर्माण में, एक नया भारत के निर्माण में अपना एक अहम योगदान दे। तो ये जो है ना geet मजदूरों के लिए लिखा गया था। और ये जो geet है tu_hindu banega na musalman banega, ये जो है धूल के फूल नाम के फिल्म का geet है। याद रखिएगा धूल के फूल नाम का फिल्म है, उसी का ये geet है, tu_hindu banega na musalman banega। इस geet में एक बच्चे को बताया जा रहा है कि तू हिंदू बनेगा और ना तो मुसलमान बनेगा, यानी कि ना तो हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा। जैसा भी है मैं आप लोगों को geet पढ़कर बताऊंगी और उसका अर्थ, मतलब दोनों geet को पढ़कर उस प्रत्येक लाइन का अर्थ मैं आप लोगों को बताऊंगी। टेंशन फ्री रहिए, इस चैप्टर से, इन दोनों चैप्टर से एक भी क्वेश्चन आप लोगों का छूटने वाला नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग saheer_ludhyanvi के बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं, फिर मैं एक एक करके इन दोनों geet का अर्थ बता दूंगी, बहुत ही आसान है, ठीक है। saheer_ludhyanvi जिनका असल नाम था अब्दुल हई, इनका तखल्लुस साहिर था।
और इनकी पैदाइश 8 मार्च उन्नीस सौ बारह ईस्वी को लुधियाना में हुई थी। देखिए, ये साहिर लुधियानवी के नाम से क्यों मशहूर हो गए जबकि इनका रियल नेम अब्दुल हई था? इसलिए ये साहिर लुधियानवी के नाम से मशहूर हो गए ना, क्योंकि इनका तखल्लुस साहिर था, यानी कि शेर और शायरी के लास्ट लाइन में साहिर नाम यूज़ करते थे, तो इनका तखल्लुस शाहिर था, साहिर, और इनकी पैदाइश लुधियाना में हुई थी, तो साहिर प्लस लुधियाना, साहिर लुधियानवी के नाम से मशहूर हो गए। ठीक है, 8 मार्च उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को ये लुधियाना में पैदा हुए थे और साहिर इनका तखल्लुस था। याद रखना है, क्वेश्चन पूछ देता है साहिर लुधियानवी का असल नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा अब्दुल हई, नहीं तो ये कहाँ पैदा हुए, तो लुधियाना में पैदा हुए। तखल्लुस भी पूछ सकता है, जहाँ से भी क्वेश्चन घुमा कर पूछे आप लोग को सही आंसर देना है। इनके वालिद का नाम था चौधरी फजल मोहम्मद, दादाजी का नाम था फ़तेह मोहम्मद और वालिदा का नाम था सरदार बेगम। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए, साहिर लुधियानवी के पिताजी जो थे चौधरी फजल मोहम्मद और इनकी जो माताजी थी सरदार बेगम, तो इनकी माता और पिता के बीच का जो रिश्ता था, बॉन्ड, वो अच्छा नहीं था। मतलब हमेशा झगड़ा होते रहता था हस्बैंड वाइफ के बीच। और कहा भी जाता है कि हस्बैंड वाइफ का जो रिश्ता होता है ट्रेन के दोनों पटरियों के समान होता है, अगर बैलेंस बिगड़ा तो समझिए कि खतरा तो निश्चित है कि होगा। ठीक है, तो उसी तरह इनका भी, मतलब इनके माता पिता के साथ हुआ था, हमेशा झगड़ा होते रहता था माता पिता में, और फिर एक दिन हुआ ये कि तलाक हो गया और दोनों जन अलग हो गए। तो साहिर लुधियानवी जो है ना, वो अपने माँ के साथ रहने लगे, सरदार बेगम के साथ। और सरदार बेगम का ही भाई थे जिनका नाम था अब्दुल रशीद। अब्दुल रशीद क्या लगेंगे, साहिर लुधियानवी के मामा लगेंगे ना, क्योंकि साहिर लुधियानवी की साहिर लुधियानवी की माँ का भाई है अब्दुल रशीद, तो फिर साहिर लुधियानवी के अब्दुल रशीद मामा ही लगेंगे, है ना। तो वही बोला जा रहा है कि सरदार बेगम जो है वो अपने भाई अब्दुल रशीद के यहाँ चली गई अपने बेटे साहिर लुधियानवी को लेकर, और वहीं पर रहने लगी, और जो भी पालन पोषण था वहीं पर हुआ इनके मामू के घर ही। यानी कि याद रखना है, हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे कि साहिर लुधियानवी के मामू का नाम क्या था, ऑप्शन में दिया रहेगा अब्दुल रशीद। आगे बढ़िए, उर्दू और फारसी की जो तालीम लिए थे साहिर लुधियानवी, वो लिए थे फैयाज़ हरगानवी से। याद रखिएगा, फैयाज़ हरगानवी से उर्दू और फारसी की शिक्षा ग्रहण किए थे। इंटर के बाद गवर्नमेंट कॉलेज लुधियाना में दाखिल हुए। इंटर पास कर लिए और इंटर करने के बाद ये गवर्नमेंट कॉलेज लुधियाना में ही दाखिला ले लिया, यानी कि एडमिशन ले लिए। वहाँ पर पढ़ाई करने लगे और पढ़ाई करने के दौरान ही ये नज़्म यानी कि कविता लिखा करते थे। और उस वक्त भारत को लेकर, भारत को आज़ादी दिलाने के लिए आंदोलन चल रहा था उसी वक्त। तो ये क्या किए, भारत को आज़ादी दिलाने को लेकर जो आंदोलन चल रहा था उसी पर ये नज़्म लिखने लगे, कविताएं लिखने लगे, जिसको वजह से जो उस वक्त की सरकार है इनकी नज़मों को ज़ब्त कर लिया। और इनके क्रांतिकारी सोच होने की वजह से, यानी कि आप बोल सकते हैं इनकलाबी ख्यालात, इनकलाबी ख्यालात यानी कि क्रांतिकारी सोच की वजह से इनको जो है ना ये लुधियाना छोड़कर जाना पड़ा। लुधियाना छोड़ दिए और लुधियाना से ये लाहौर चले गए। लाहौर में आकर दयाल सिंह कॉलेज में ये एडमिशन ले लिए, लेकिन यहाँ पर भी पढ़ाई पूरी नहीं किए। ठीक है, 1945 में सज्जाद ज़हीर और अली सरदार जाफरी के हमराह बम्बई आ गए। 1945 में ये क्या किए साहिर लुधियानवी, किसके साथ? सज्जाद ज़हीर और अली सरदार जाफरी के साथ ये बम्बई आ गए। देखिए, लुधियाना से क्रांतिकारी सोच की वजह से इनको लुधियाना छोड़ना पड़ा। लुधियाना से ये लाहौर आ गए। लाहौर में आकर दयाल सिंह कॉलेज में दाखिला लिए, एडमिशन लिए, लेकिन यहाँ पर भी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाए और 1945 में सज्जाद ज़हीर और अली सरदार जाफरी के साथ ये बम्बई चले आए। ठीक है, अदब लतीफ़, सवेरा, शाहरा, ये क्या है? ये रिसाला का नाम है जहाँ पर साहिर लुधियानवी काम किए थे। ठीक है, ये तीनों रिसाला यानी कि पत्रिका का नाम है। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है कि साहिर लुधियानवी किस रिसाला से मुंसलिक थे, क्वेश्चन पूछ सकता है। ऑप्शन में कि, किसी भी एक रिसाला का नाम दे देगा तो याद रखिएगा अदब अदब लतीफ़, सवेरा, शाहरा, ये जो तीनों रिसाला इसमें साहिर लुधियानवी काम किए थे। ठीक है, अब देखिए जब भारत को आज़ादी मिली और फिर बंटवारा वगैरह हुआ तो ये तो बम्बई में ही थे साहिर लुधियानवी। ठीक है, बंटवारा हुआ, आज़ादी मिली, ये सारा अपनी नज़रों से देखे थे, अपनी आँखों से देखे थे सारी घटना को। लेकिन साहिर लुधियानवी के जो दोस्त थे ना, भारत के बंटवारा हो जाने के बाद साहिर लुधियानवी के दोस्त साहिर लुधियानवी की माँ सरदार बेगम को कहाँ भेज दिए? लाहौर भेज दिए। ठीक है, अब बेचारे साहिर लुधियानवी अपनी माँ को ढूंढने के लिए लाहौर निकल पड़े, लाहौर चले गए थे। ठीक है, और लाहौर चले गए जब अपनी माँ को ढूंढने के लिए, तब ये मई उन्नीस सौ उनचास में तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन कॉन्फ्रेंस के लिए फिर बम्बई आए। ठीक है, लाहौर वो चले गए थे अपनी माँ को ढूंढने के लिए, लेकिन फिर वापस भारत कब आए? मई उन्नीस सौ उनचास में तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन कॉन्फ्रेंस था तो उसके लिए ये मुंबई आ गए थे। कब? मई उन्नीस सौ उनचास। ठीक है, और फिर जब आए भारत में तो फिर भारत में ये रहने लगे, फिल्मी दुनिया में ये शामिल हो गए, फिल्म में गीत गाने वगैरह, और आप बोल सकते हैं नगमा निगारी में ये बहुत ज़्यादा, मतलब इनको ज़बरदस्त शोहरत मिली थी नगमा निगारी में। ये नगमा बहुत अच्छा लिखा करते थे। तो हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे कि नगमा निगारी में कौन से शायर हैं जो जिनको ज़बरदस्त शोहरत मिली, ऑप्शन में दिया रहेगा साहिर लुधियानवी, टिक कर दीजिएगा। ठीक है, इन मतलब नगमा निगारी में ये काफ़ी मशहूर थे और प्लस ये फिल्मी दुनिया में काम किए थे, शायर थे ही, फिल्मी दुनिया में जो है ना गीत गाने वगैरह लिखने का काम करते थे फिल्म वगैरह में। और पद्मश्री का इनको खिताब मिला था उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड मिला था। आओ के कोई ख्वाब बुने, ये जो किताब है ना, किधर गया ये किताब, आओ के कोई ख्वाब बुने, ये किताब है, यही किताब लिखने की वजह से इनको सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड मिला था। ठीक है, और पद्मश्री का खिताब उन्नीस सौ इकहत्तर में मिला था। ठीक है, ज़िंदगी भर ये कुंवारे रहे, शादी ये किए नहीं, क्योंकि बचपन की घटना देखे थे ना, इनके वालिद और वालिदा का बॉन्ड अच्छा नहीं था, रिश्ता अच्छा नहीं था, हमेशा झगड़ा होते रहता था, तो शायद इसी डर के वजह से saheer_ludhyanvi जो है ना शादी नहीं किए, ठीक है। जैसा भी हो, मतलब इनका रीज़न जो भी हो, पर्सनल इनका रीज़न था, ज़िंदगी भर कुंवारे रहे और शादी नहीं किए। आगे बढ़ते हैं, किताबें। आओ के कोई ख्वाब बुने, परछाइयाँ, तलखियाँ, गाता जाए बंजारा, आखिरी नजराने, ये सब क्या है? ये सब saheer_ludhyanvi की लिखी हुई किताबें हैं। और saheer_ludhyanvi की वालिदा का इंतकाल 1976 में हो गया था, यानी कि इनकी माँ की मृत्यु कब हुई? 1976 में। और ठीक अपने माँ की मृत्यु के 4 साल के बाद 1980 में ही saheer_ludhyanvi का खुद मतलब उनका इंतकाल हो गया। 25 अक्टूबर 1980 को ये खुद इंतकाल कर गए saheer_ludhyanvi, और बम्बई, बम्बई, बम्बई में इनको दफन कर दिया गया। ये सारा डिटेल्स हो गया saheer_ludhyanvi के बारे में। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। अब चलिए फटाफट ये दोनों जो geet है इसको पढ़कर और उसका अर्थ मैं बता देती हूँ, क्योंकि काफ़ी अच्छा geet है। लेकिन सबसे पहले आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो जो सबसे पहला geet है sathi hath badhana, ये आज़ादी के बाद लिखा गया था, याद रखना है। और किसके लिए ये geet लिखा गया था? जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, मजदूरों के लिए लिखा गया था। और किस फिल्म का ये geet है? तो नया दौर फिल्म का ये geet है। क्वेश्चन पूछ देता है, याद रखना ज़रूरी है, याद रखना है आप लोगों को, ठीक है। चलिए अब मैं इसका मतलब बता देती हूँ पढ़कर। देखिए लिखा है कि sathi hath badhana, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, sathi hath badhana। इसका मतलब तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। बोला जा रहा है sathi hath badhana, एक अकेला, एक अकेला मजदूर, एक अकेला इंसान काम करते करते थक जाएगा, बोझ उठाते उठाते थक जाएगा, इसीलिए मिलकर बोझ उठाना, sathi hath badhana। इस geet के जो शायर हैं मजदूरों को एक साथ काम करने का संदेश दे रहे हैं, मोटिवेशन पैदा कर रहे हैं मजदूरों के अंदर कि एक साथ मिलकर वो काम करें, ठीक है। एकता में बहुत ही ज़्यादा ताकत होती है, अगर सभी लोग एक साथ मिलकर काम करते हैं तो असंभव काम भी संभव हो जाता है। हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया, फौलादी है सीने अपने हैं, फौलादी है बाहें, हम चाहे तो पैदा कर दे चट्टानों में राहें, sathi hath badhana। अच्छा देखिए यहाँ इस geet से ना एक और क्वेश्चन पूछता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि sathi hath badhana इस geet में कितना बार आया है, मतलब sathi hath badhana ये कितना बार इस geet में है। तो देखिए 1 2 3 4 5 6, 6 बार, याद रखिएगा। ऑप्शन में दिया रहेगा 6, धीरे से टिक कर देना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, यानी कि हम मेहनत करने वाले हैं, हम मजदूर हैं, और हम लोगों ने जब भी मिलकर काम किया, हम लोगों ने मिलकर कदम बढ़ाया, तो सागर ने भी रास्ता छोड़ दिया और पर्वत ने भी शीश झुका दिया। यानी कि हम लोग सागर, समुद्र, पर्वत में भी रास्ता बना चुके हैं। ये किस, ये किसका then है?
ये मजदूरों का then है, मजदूरों ने मिलकर काम किया है, इसी वजह से सागर ने भी रास्ता छोड़ दिया, पर्वत ने भी शीश झुका दिया है। हम लोग पर्वत, पहाड़, समुद्र, इन सभी जगहों पर क्या रास्ता बना दिए हैं। फौलादी है सीने अपने, फौलादी है बाहें, यानी कि बोला जा रहा है कि हम फौलादी हैं, हमारी बाहें जो है वो फौलादी हैं, अगर हम चाह दें तो पैदा कर दे चट्टानों में राहें, यानी कि हम लोग चट्टानों में भी रास्ते निकाल सकते हैं। बस ज़रूरी क्या है, मिलकर काम करना। एक अकेला मजदूर कुछ नहीं कर सकता है, एक अकेला व्यक्ति बोझ उठाते उठाते काम करते करते थक जाएगा, लेकिन अगर सभी लोग एक साथ मिलकर काम करें तो असंभव काम भी संभव हो जाएगा। sathi hath badhana, इसीलिए sathi hath badhana, मिलकर काम करते हैं और भारत को एक नए सिरे से निर्माण करते हैं। मेहनत अपनी लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना, कल गैरों की खातिर की आज अपनी खातिर करना। अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक, अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक, sathi hath badhana। बोला जा रहा है कि मेहनत अपनी लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना, हमारा काम ही है मेहनत करना, हमारी किस्मत में मेहनत करना लिखा है, हम लोग मजदूर हैं तो फिर मेहनत से क्या डरना। कल गैरों के खातिर हम लोग मेहनत किए थे, कल अंग्रेज़ों के खातिर हम लोग मेहनत किए थे, आज अपने खातिर करेंगे। तो कल गैरों के खातिर की, आज अपने खातिर करना। कल अंग्रेज़ों के खातिर हम लोग मेहनत किए, आज हम लोग अपने खातिर, अपने देश के खातिर करेंगे। ठीक है, अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक, अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक। हम लोग का जो दुख है वो भी एक है और हम लोग का जो सुख है वो भी एक है। दुख सुख हम सभी लोगों का एक ही है। अपनी मंजिल सच की मंजिल, यानी कि हम लोग का जो मंजिल है वो सच की मंजिल है और हमारा जो रास्ता है वो नेक रास्ता है। इसीलिए sathi hath badhana, हम लोग नेक काम कर रहे हैं, एक भारत का नया निर्माण कर रहे हैं। हम लोग की जो मंजिल है वो सच की मंजिल है, हम लोग का दुख सुख एक है और हम लोग का रास्ता नेक है। इसीलिए आओ मिलकर काम करते हैं। एक से एक मिले तो कतरा बन जाता है दरिया, एक से एक मिले तो ज़र्रा बन जाता है सहरा, एक से एक मिले तो राई बन सकती है पर्वत, एक से एक मिले तो इंसान बस में कर ले किस्मत। sathi hath badhana। बोला जा रहा है कि एक से एक कतरा मिल जाता है ना तो दरिया बन जाता है, एक से एक कण मिल जाता है तो रेगिस्तान बन जाता है, एक से एक राई मिल जाता है तो पर्वत बन जाता है। उसी तरह अगर एक से एक इंसान मिल जाए तो सोचिए क्या होगा। उसी तरह एक से एक अगर इंसान मिल जाए, सभी इंसान मिलकर काम करे तो फिर बस में कर ले किस्मत, यानी कि अपने किस्मत को भी अपने बस में कर सकता है। माटी से हम लाल निकालें, मोती लाए जल से, जो कुछ इस दुनिया में बना है बना हमारे बल से। कब तक मेहनत की पैरों में दौलत की जंजीरें, हाथ बढ़ाकर छीन लो अपने ख्वाबों की ताबीरें। sathi hath badhana। बोला जा रहा है कि मिट्टी से हम लाल निकाले मोती लाए जल से, यानी कि जिस तरह जल से मोती को निकाला जाता है उसी तरह हम लोग इस भारत की धरती से, इस भारत की मिट्टी से लाल यानी कि हीरा निकालेंगे। हीरा का सेंस समझिएगा खेती बाड़ी से, मतलब हम लोग इस मिट्टी पर खेती करेंगे और इससे जो फसल होगा, जो अनाज हमें मिलेगा, उससे भारत के लोगों का पेट भरेगा। तो क्या ये हमारे लिए एक हीरा से कम है क्या?
तो वही बोला जा रहा है कि हम लोग जिस तरह जल से मोती निकलता है उसी तरह हम लोग इस मिट्टी से हीरा निकालेंगे। जो कुछ इस दुनिया में बना है बना हमारे बल से। बोल रहे हैं कि जो कुछ भी इस दुनिया में बना है ना, हमारे ही, हम मजदूरों के वजह से ही बना है। जहाँ पर भी, जिधर भी देख लीजिए, चारों तरफ अपने आसपास भी देखिए, जो कुछ भी बना है ना, मजदूर काम किए तभी बना है। कब तक मेहनत के पैरों में दौलत की जंजीरें पड़ी रहेंगी? जो कुछ भी तुम्हारा ख्वाब है, जो कुछ भी तुम पाना चाहते हो, अब दुनिया से मांगना भूल जाओ, क्योंकि दुनिया मांगने से देने वाली नहीं है। जो कुछ भी तुम चाहते हो, जो कुछ भी तुम पाना चाहते हो, उसको हाथ बढ़ाकर छीन ही लो, क्योंकि अब दुनिया ऐसी नहीं रही कि मांगो तो दे देगी। जो कुछ भी तुम्हारा ख्वाब है, जो कुछ भी तुम पाना चाहते हो, उसे हाथ बढ़ाकर छीन लेना ही होगा। ठीक है, sathi hath badhana. ये हो गया चैप्टर नंबर 39 कंप्लीट। अब आते हैं last chapter, 40वां चैप्टर पर। टाइटल है tu_hindu banega na musalman banega। नाम से ही क्लियर है, टाइटल से ही क्लियर है कि इस चैप्टर में क्या बताया जा रहा है। एक बच्चे को सिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है कि ना tu_hindu banega ना तू मुसलमान बनेगा, तुम इंसान की औलाद है, तू इंसान बनेगा। आजकल के लोगों ने, दुनिया के लोगों ने इंसानों को धर्मों में जो बांट दिया है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, और आपस में जो लड़ाई करते रहते हैं, इस धर्म के झांसे में तू नहीं पड़ेगा। तू इंसान की औलाद है, तू इंसान बनेगा। ठीक है, चलिए पढ़कर मैं आप लोग को बताती हूँ। और वैसे आप लोग इस geet को सुन भी सकते हैं, यूट्यूब पर सर्च करेंगे tu_hindu banega na musalman banega geet आ जाएगा। बहुत ही अच्छा geet है। देखिए, बच्चे को बताया जा रहा है कि tu_hindu banega na musalman banega, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। tu_hindu banega ना तू मुसलमान बनेगा, यानी कि ना tu_hindu banega ना तू मुसलमान बनेगा, तुम इंसान की औलाद है, इंसान बनेगा। अच्छा है अभी तक तेरा कुछ नाम नहीं है, तुझको किसी मजहब से कोई काम नहीं है। जिस इल्म ने इंसानों को तकसीम किया है, उस इल्म का तुझ पर कोई इल्ज़ाम नहीं है। बोला जा रहा है बच्चे को कि अच्छा है कि अभी तक तेरा कुछ नाम नहीं है, तुझको किसी मजहब से कोई काम नहीं है, तुझको किसी धर्म से लेना देना नहीं है। अच्छा है कि तेरा अभी तक कोई नाम नहीं है। जिस इल्म ने इंसानों को तकसीम किया है, जिस शिक्षा ने इंसानों को तकसीम कर दिया है, बांट दिया है धर्मों में, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई धर्मों में बांट दिया है, उस इल्म का, उस शिक्षा का तुझ पर कोई इल्ज़ाम नहीं है। अच्छा है वो शिक्षा तेरे पास नहीं है और उस शिक्षा का इल्ज़ाम तेरे पर नहीं है। तू बदले हुए वक्त की पहचान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। तू ही इस वक्त को बदलेगा, वक्त बदले हुए वक्त की तू ही पहचान बनेगा। तू इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। और इंसान का सबसे बड़ा धर्म होता है और कर्म होता है इंसानियत, और तेरा सबसे बड़ा धर्म और कर्म इंसानियत होगा। तू इंसान बनेगा क्योंकि तू इंसान की औलाद है। मालिक ने हर इंसान को इंसान बनाया, हमने उसे हिंदू या मुसलमान बनाया। कुदरत ने जो बख्शी थी हमें एक ही धरती, हमने कहीं भारत कहीं ईरान बनाया। मालिक ने, ऊपर वाले ने हर इंसान को इंसान बनाया था, लेकिन हम इंसानों ने ही इंसानों को हिंदू और मुसलमान बना दिया, धर्मों में बांट दिया। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इंसान ने इंसानों को ही धर्मों में बांट दिया। कुदरत ने जो बख्शी थी हमें एक ही धरती, कुदरत ने, ऊपर वाले ने जो हमें एक ही धरती बख्शी थी, एक ही ज़मीन अता फरमाई थी, उसी धरती, उसी ज़मीन को हमने कहीं भारत तो कहीं ईरान बना दिया। जो तोड़ दे हर बंद वह तूफान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। जो हर बंद को तोड़ दे, हर नियम, हर कानून, हर धर्म की परंपराओं को तोड़ दे, तुम वो तूफान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। नफ़रत जो सिखाए वो धर्म तेरा नहीं है, इंसान को जो रौंदे वो कदम तेरा नहीं है। कुरान ना हो जिसमें वो मंदिर नहीं तेरा, गीता ना हो जिसमें वो हरम तेरा नहीं है। बोला जा रहा है कि जो धर्म नफ़रत सिखाए वो धर्म तेरा हो ही नहीं सकता, वो धर्म तेरा नहीं है। इंसान को जो रौंदे वो कदम तेरा नहीं है, जो कदम इंसान को ही रौंद दे वो कदम तेरा नहीं है। कुरान ना हो जिसमें वो मंदिर नहीं तेरा, गीता ना हो जिसमें वो हरम तेरा नहीं है। जिस मंदिर में कुरान ना हो वो मंदिर नहीं तेरा, और जिस मस्जिद में गीता ना हो वो मस्जिद नहीं तेरा, वो काबा नहीं तेरा। तू अमन का और सुलह का ऐलान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। तू सुख और शांति का ऐलान बनेगा, तू इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। ये दीन के ताजिर, ये वतन बेचने वाले, इंसानों के लाशों के कफन बेचने वाले, ये महलों में बैठे हुए कातिल, ये लुटेरे, कांटों के औज़ रूह चमन बेचने वाले, तो इनके लिए मौत का ऐलान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। बोला जा रहा है कि ये धर्म और मज़हब के तजारत करने वाले, इंसानों की लाशों के कफन बेचने वाले, ये महलों में बैठे हुए ये कातिल और लुटेरे, इन सबों के लिए तू मौत का ऐलान बनेगा, तो इंसान की औलाद है इंसान बनेगा, इंसान बनेगा। इंसानियत सबसे बड़ा तेरा धर्म होगा, इंसानियत तेरा सबसे बड़ा कर्म होगा। तो इंसान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। बच्चे को सिखाया जा रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। तो यहाँ पर हो जाता है last chapter, चालीसवां चैप्टर कंप्लीट। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। और यहाँ पर फाइनली आप लोगों का हो जाता है ट्वेल्थ क्लास का उर्दू का बुक पूर्ण रूप से कंप्लीट। बस आप लोग दो तीन दिन वेट कर लीजिए, उसके बाद से जिस चैप्टर तक क्वेश्चन आंसर मैं करा कर छोड़ी हुई थी उसके अगले चैप्टर से क्वेश्चन आंसर कराना स्टार्ट कर दूंगी, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग लाइक शेयर वगैरह जरूर कर दिए होंगे। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा, थोड़ी देर के लिए आप लोगों के अंदर भी वो जज्बा वो जुनून आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक करें और शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ शेयर कर दे, स्टेटस वगैरह लगा दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। प्लस आप लोग अगर चैनल पर नए नए आए हुए मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।